देश की तमाम खास खबरों पर आइए एक नज़र डालते हैं। Ravish kumar ने लिखा है, मध्य प्रदेश के 16 मजदूर मालगाड़ी से कटकर मरे, थककर सो गए थे पटरी पर। जालना से औरंगाबाद जा रहे थे 16 मजदूर मालगाड़ी से कटकर मर गए, एक घायल है। ये लोग पटरियों पर चलते हुए औरंगाबाद जा रहे थे। 36 किलोमीटर पैदल चलने के बाद उन्हें नींद आने लगी, थकान ज़्यादा हो गई, लिहाजा पटरी पर ही सो गए। इतनी गहरी नींद में चले गए कि होश भी न रहा और उनके ऊपर से ट्रेन गुजर गई। मजदूर मध्य प्रदेश के शहडोल और उमरिया के हैं। मजदूरों को उनके हाल पर छोड़ दिया गया है, वो पैदल चल रहे हैं, उनके पाँव में छाले पड़ गए हैं। बहुत से मजदूर रेल की पटरियों के किनारे किनारे चल रहे हैं ताकि घर तक पहुंचने का कोई सीधा रास्ता मिल जाए। मजदूर ना तो ट्विटर पर हैं और ना ही फेसबुक पर, ना न्यूज़ चैनलों पर, वरना वो देखता कि उन्हें लेकर समाज कितना असंवेदनशील हो चुका है। सरकार तो खैर संवेदनशील की खान है। लखनऊ से भी खबर है, जानकीपुरम में रहने वाला एक मजदूर परिवार साइकिल से निकला था, छत्तीसगढ़ जा रहा था। शहर की सीमा पर किसी ने टक्कर मार दी, माता-पिता की मौत हो गई है, 2 बच्चे हैं, अब उनका कोई नहीं है। आगे रानी राजेश लिखती हैं, औरंगाबाद घरों को पैदल लौट रहे थे, थके हुए पटरी पर सो रहे थे। 17 मजदूरों को मालगाड़ी ने कुचला। घर लौटने की आस में पटरी पर टूट गई सांस। बेहद शर्मनाक हादसा है ये। ये सब गलत फैसलों के परिणाम हैं। पहले ही इन मजदूरों को घर पहुंचाने का इंतज़ाम कर दिया होता तो उनकी मौतें नहीं होती। पर किसी को गरीबों की चिंता नहीं, भूखे प्यासे पैदल भटक रहे हैं। गिरीश मालविया ने लिखा है, थके हुए प्रवासी मजदूर रेल पटरी पर सो गए। सुबह सुबह मालगाड़ी निकली और मजदूरों को कुचलती हुई निकली। रात को जिंदा सोए 16 मजदूर लाशों में बदल गए। तुझको कितनों का लहू चाहिए अर्ज़े वतन, जो तेरे अर्ज़े बेरंग को गुलनार करे। कितने आहों से कलेजा तेरा ठंडा होगा, कितने आंसुओं से तेरे सहारों का गुलजार। विक्रम सिंह चौहान ने लिखा है, Amit Shah के बारे में बहुत सी बातें हो रही हैं। उनके स्वास्थ्य और निस्तेज, अच्छी हिंदी में कहें तो बुझे हुए चेहरे को लेकर कयास लगाया जा रहा है। कुछ लोग उन्हें बोन कैंसर से पीड़ित बता रहे हैं तो कुछ अन्य बीमारियों से, लेकिन मीडिया में उनके स्वास्थ्य को लेकर कोई अपडेट नहीं है। Amit Shah ठीक उसी समय गायब हुए थे जब उत्तर कोरिया के तानाशाह किम जोंग गायब हुए थे। इंडियन मीडिया ने बगदादी की तरह किम को 20 से अधिक बार मार डाला, लेकिन किम वापस आ गए। हर तानाशाह की तरह इंडियन मीडिया के पास मिसाइल रहता है कि खुद ही किम को मार देते हैं। ये बोल हमारा मज़ा ख़राब करने क्यों वापस आया तू, जा अब मर। खैर, Amit Shah जब गायब थे तब मीडिया ने ये स्टोरी गढ़ी कि पर्दे के पीछे कोरोना से जंग की कमान Amit Shah के हाथ में था। अब जब Amit Shah वापस आए हैं तो मीडिया में आई उनकी फ़ोटो जूम करके देखी जा रही है। लोग उनके पतले हाथों को देख तंज कस रहे हैं कि कहाँ मांस कहाँ गया। आवाज़ भी स्पष्ट सुनाई नहीं दे रही है, जैसे वो गले को मोटा करते हुए बोलते थे। आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए। पहले सीएबी आने जा रहा है, सीएबी आने के बाद एनआरसी आएगा। एनआरसी सिर्फ बंगाल में के लिए नहीं आएगा, पूरे देश के लिए आएगा। लेकिन मामला उलट हो गया। एनआरसी से पहले दुबले पतले Amit Shah आ गए। अब Amit Shah से लड़ने में मज़ा नहीं आ रहा। कहाँ हट्टे कट्टे Amit Shah और कहाँ माचिस की तीली सी Amit Shah. मैं बहुत निराश हूँ। क्या ये बात छुपाई नहीं जा सकती थी, जैसे बीमारी छुपा ली गई, जैसे उस हॉस्पिटल और डॉक्टरों को छुपा लिया गया जिन्होंने रात के अंधेरे में Amit Shah का इलाज किया। उन लोगों को बोल दिया रहा होगा कि कोई जानकारी लीक नहीं होनी चाहिए, अगर किसी ने किया तो याद है ना लोया को याद कर लो। लेकिन मज़ा खुद Amit Shah ने ख़राब कर दिया। मेरी Amit Shah को एक सलाह है, जैसा हर तानाशाह अपनी बॉडी डबल रखते हैं वैसे ही उन्हें भी रख लेनी चाहिए। जब लोग ज़्यादा सवाल करने लगे तो एएनआई के कैमरामैन को बुलाकर हट्टे कट्टे बॉडी डबल की फ़ोटो खिंचवाइए, मीडिया में जारी जारी कर दे, बाकी काम मीडिया कर ही देगा। फला फला मिशन पर है Amit Shah. ये दुबला पतला Amit Shah हमें एकदम पसंद नहीं। तानाशाहों का परचम बुलंद रहे। आगे दिलीप सिंह मंडल ने लिखा है, एक मिनट का मौन धारण करें। भारतीय पत्रकारिता की मृत्यु हो चुकी है। ये पत्रकारिता दंगे कराती है, झूठ परोसती है, जातिवादी है, S C S T O B C Muslim से नफरत करती है। ये पत्रकारिता जो सवाल सरकार से करना चाहिए वो सवाल विपक्ष से करती है और सरकार के सामने ज़ोर ज़ोर से दुम हिलाती है। फिर से दिलीप सिंह मंडल ने लिखा है, आप चाहे तो इस बात पर खुश हो सकते हैं कि एक भी दलित या आदिवासी पत्रकार नफरत के एजेंडे पर काम नहीं कर रहा है। दीपक चौरसिया को छोड़ दे तो ओबीसी पत्रकार भी संतुलित है। समस्या हिंदू सवर्ण कंट्रोल वाले मीडिया में है। देश की पिचासी प्रतिशत आबादी से आने वाले पत्रकारों ने गड़बड़ी कम फैलाई है।
श्याम मीरा सिंह ने लिखा है आगे, माफ़ करना, सुबह सुबह आपको दुखी करने वाला खबर दे रहा हूँ। खबर लिखते वक्त मुझे बेहद दुख हुआ। महाराष्ट्र के जलना से सत्रह प्रवासी मजदूर घर के लिए पैदल ही निकल लिए। चलते चलते औरंगाबाद तक पहुँचे। जब थक गए तो रेल की पटरियों पर ही सो गए। जो सामान था तकिया बना लिया। रात आई और ऐसी आई कि आखिरी हो गई। उसी रास्ते पर चलती आ रही मालगाड़ी ने सोते हुए सभी सत्रह मजदूरों के चिथड़े कर दिए। देह का एक टुकड़ा इधर, एक टुकड़ा उधर बिखर गया, जैसा कि ये टुकड़ा पहले कभी शरीर में ना रहा हो। मालगाड़ी की आवाज़ सुनकर भी उनकी नींद नहीं टूटी। सोता हुआ आदमी आखिर कितना थका हुआ रहा होगा। कभी सोचा कि जिसने तथाकथित शहर में ना रहकर सैकड़ों मील पैदल चलना शुरू किया, उसे वो शख्स किस कदर नोच रहे होंगे। सच में ये महामारी मजदूरों के लिए एक त्रिशाद बनकर आई है। कोई तो इन्हें बचा लो। इनके लिए कोई हैशटैग नहीं चलेगा, इनके लिए यज्ञ नहीं किए जाएंगे, इन पर कोई बहस नहीं होगी। प्राउड इंडियन की परिभाषाओं में ये नहीं आते हैं। इन पर कोई फूल ख़राब नहीं करेगा, कोई थाली इनके लिए नहीं बजाएगा, इन पर कोई गीत नहीं लिखी जाएगी, इन पर कोई शो नहीं किया जाएगा, इनके लिए कोई नहीं लिखेगा। आगे धनंजय कुमार लिखते हैं, महाराष्ट्र सरकार मुंबई में पॉजिटिव पेशेंट्स की संख्या लगातार तेज़ी से बढ़ रही है। ये गंभीर चिंता का विषय है। हम जानते हैं कि आधी आबादी झोपड़पट्टी और चौलों में रहती है। बेहद छोटे छोटे घर और नित्य क्रिया के लिए सामूहिक शौचालय, तंग गलियां और उसमें पानी के नल जहां से बस्ती के लोग पानी भरते हैं, बेहद ख़तरनाक है। जिस भी इलाके में वायरस का प्रकोप होगा, कहर बरप जाएगा, संभालना मुश्किल हो जाएगा। इसलिए सरकार को चाहिए कि वो झोपड़पट्टी में रहने वालों के बीच सघन जांच अभियान चलाए और जो स्वस्थ है उन्हें कहीं और शिफ्ट करे। मुझे पता है कि ये काम आसान नहीं है। जांच के अलावा उन्हें शिफ्ट कराने की स्थिति में उनके लिए खाने पीने, नृत्य क्रिया के लिए व्यवस्था करनी होगी। बूढ़े बुजुर्ग बताते हैं जब प्लेग या हैजे का प्रकोप होता था तो लोग गांव छोड़कर दूर खेतों में भाग जाते थे, पेड़ों पर रहते थे। खतरा गहरा रहा है। मुझे नहीं लगता जून तक कोई राहत मिलने वाली है। आगे सौरभ यादव ने लिखा है, महाराष्ट्र में पैदल जाने वाले सोलह मजदूर को मालगाड़ी ने कुचल दिया है, सबकी मौतें हो गई हैं। प्रधानमंत्री ने इस पर दुखद जता दिया है और क्या चाहिए, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है इसमें नया क्या है और किस बात का दुख, किस बात का शोक। छूट गए हैं ये अपने दुख से, इन्हें तो मरना ही था, अभी मर गए, नहीं तो पैदल जाते हुए या भूख से मर जाते। शायद मरने वालों की संख्या बड़ी है इसलिए सब दुख जता रहे हैं। कुछ नया हो तो बताना, इन मौतों का दोषी मिले तो बताना।
आगे रत्नेश ने लिखा है, यह है भाजपाइयों की धूर्तता। डॉक्टरों के पास जाकर उन्हें भाजपा का झंडा देकर फोटो खिंचा रहे हैं। पूरी दुनिया देख रही है कि किस तरह भाजपा सरकार के चलते पूरा देश कोरोना की चपेट में आ गया है। आज जगह जगह डॉक्टर सरकार के खिलाफ विरोध करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि इस भाजपा सरकार ने डॉक्टरों को उचित उपकरण की व्यवस्था नहीं दी, जिसके वजह से कई डॉक्टर कोरोना से ग्रसित हो गए। नमस्ते ट्रंप के चक्कर में मोदी जी ने गुजरातियों की ज़िंदगी नरक बना दी। आज गुजरात में जिस तरह से कोरोना के मरीज बढ़ रहे हैं, उसे देखकर लग रहा है कि वो दिन दूर नहीं जब गुजरात को हमेशा के लिए लॉकडाउन करना पड़ेगा या फिर कोई जिंदा बचेगा ही नहीं। वैसे भी इस सरकार से हम क्या ही उम्मीद करें जो इस संकट काल में भी बेशर्मी की सारी हदें पार कर अपने प्रचार कर रही है। इतिहास पुराना है, अगर आपकी याददाश्त कमज़ोर ना हो तो याद दिला दूं, ये वही भाजपा है जो शहीदों के नाम पर वोट मांग रही थी। आगे कृष्णकांत लिखते हैं, कुछ युवा कामगार मुंबई से साइकिल से चले थे, 25 दिन में उत्तर प्रदेश अपने घर पहुंचे हैं। 8 महीने की गर्भवती नासिक हाईवे पर है। जब उसे सब ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत पड़ी तब वो अपने जीवन के सबसे कठिन सफ़र पर है। अनु देवी 5 महीने की गर्भवती है, उसके पास खाने के लिए सिर्फ बिस्किट है, वो भी छोटे बच्चों के लिए। अगर रास्ते में कोई रोक कर खाना खिला दे रहा है तो वो उनके जीने का सहारा है। ग्रुप में करीब 15 लोग हैं, एक बच्चा 1 साल का और एक बच्चा 2.5 साल का है। उसी हाईवे पर 17 दिन का बच्चा मां की गोद में सफ़र पर है। मां उसे लेकर बार बार छांव में बैठ जाती है, फिर चल पड़ती है। उसे बार बार चक्कर आ रहे हैं। वो 3 दिन से चल रही है, कितने दिन और चलना है कोई नहीं जानता। रामदास सड़क पर चलते हुए बुधवार रात एक गाड़ी से टकरा, तब से उनके सिर से खून बह रहा है। 12 घंटों से ज़्यादा का समय हो चुका है, इलाज भी नहीं हो पाया है। वे कल्याण वो कल्याण से नागपुर जा रहे हैं, बहुत खून के साथ। वे कहाँ जाएंगे ये अब सिर्फ ईश्वर जानता है। बच्चे हैं, बुजुर्ग हैं, बीमार हैं, गर्भवती महिलाएं हैं, अनगिनत लोग हैं। दिल्ली, महाराष्ट्र, हरियाणा, गुजरात, आंध्र प्रदेश जैसे राज्यों से लोग पैदल भाग रहे हैं। अगर किसी की आंख में मांस ना उग गई हो तो उसे दिख सकता है कि सभी बड़े शहरों से यूपी बिहार आने वाले हाईवे थके हुए पांव से भरे हैं। लोग भूखे पेट, खाली जेब और निराश जिंदगियां लेकर लौट रहे हैं। घोषणाओं ने बहस जीत ली है। इतनी इतश्री हो चुकी है कि पाखंड पूरा हो चुका है। ट्विटर पर राष्ट्र निर्माण चल रहा है। ट्विटर पर राष्ट्र निर्माण चुनावी माहौल बनता है और बनाए रखता है, लेकिन जो असल में राष्ट्र निर्माण कर रहे थे वो जान बचाने के लिए बदहवास भाग रहे हैं।
राष्ट्र निर्माण क्या है? क्या सड़कें बनाना, इमारतें बनाना, खनन करना, सफाई करना, बुनकरी करना, फैक्ट्री में हड्डी गलाना राष्ट्र निर्माण नहीं है? जो इनमें लगे थे वो पैदल चल रहे हैं। असली राष्ट्र निर्माण की जान पर संकट है। असली राष्ट्र निर्माताओं को सबसे संकट की घड़ी में उनकी किस्मत के सहारे छोड़ दिया गया है। आपदा राहतें भी ट्विटर को ट्रेन के साथ बिला गई है।